बधाई दो बॉलिवुट को बधाई देनी चाहिए राजकुमार राव को बधाई देनी चाहिए और भूमी पेडनेकर को बधाई देनी चाहिए बै ऐसी फिल्म बनाने के लिए बधाई जरूर देनी चाहिए पहले आई थी बधाई हो आयुश्मान खुराना वाली जिसमें आयुश्मान खुराना की मम्मी मनी नीना गुपता प्रेगनेंट हो जाती है और फिर दिखाया जाता है कि किस तरह से जब एक बड़ी उम्र की लेडी प्रेगनेंट हो जाती है ये मेरी समच से बाहर है क्योंकि ये एक बिलकुल अलग फिल्म है हाँ, प्रडक्शन कंपनी वही है, जंगली पिक्चर्स देखिए भईया, कहानी है राजकुमार राओ और भूमी पेडने करकी राजकुमार राओ पुलिस वाले हैं, दबंग टाइप पुलिस वाले हैं लेकिन उनका जो इंटरस्ट है न, वो लड़कों में है समझ गए न, ऐसे ही भूमी पेडने कर हैं, उनकी दिल्चस्पी लड़कियों में है दोनों की मुलाकात होती है, दोनों के परिवार वाले प्रेशराइज कर रहे हैं कि भाईया शादी कर लो और दोनों टाले जा रहे हैं ऐसे में राजकुमार राओ भूमी पेडने कर को आईडिया देते हैं आपस में शादी कर लेते हैं, रूममेट्स की तरह रहेंगे, कलेश खतम, दोनों शादी कर लेते हैं, लेकिन भाईया इंडियन फैमिलीज में कलेश खतम हो जाए, तो फिर बात ही क्या है, यहां से तो कलेश शुरू होता है, अब राजकुमार का अपना पार्टनर है, भूम आगे क्यों नहीं बढ़ रहा है, बस फिर जिस जद्दो जहद में कहानी उलजती है, इस तरहें से ये दोनों परिवार का सामना करते हैं, समाज का सामना करते हैं, यही इस फिल्म में दिखाया गया है, देखिए, LGBT कम्यूनिटी किस तरहें की परिशानियों से दोचार होती है, क्या उनके emotions होती है, क्या कुछ उनकी परिशानिया होती है, क्या उन्हें प्यार करने का अधिकार नहीं है, क्या उन्हें अपने परिवार को आगे बढ़ाने का अधिकार नहीं है, यह फिल्म इन सारे मुद्दों पर बहुत sensibly बात करती है, बहुत अच्छे से उन करते कमाल की एक्टिंग कमाल के एक्स्प्रेशन्स यही बात मैं भूमी पेडनेकर के लिए कहुँआ भूमी पेडनेकर की एक्टिंग टॉप नॉच है और इन दोनों की केमिस्ट्री गजब की है इसके अलावा इस फिल्म में जितने भी छोटे छोटे सितारे हैं फिल्म की जो सपोर्टिंग स्टारकास्ट है सबने बहुत कमाल की एक्टिंग की है कहानी उत्त्राखंड बेज़्ड है और हर एक्टर ने अपने किर्दार के साथ इंसाफ किया है हां फिल्म आपको कहीं-कहीं थोड़ी सी लंबी लगती है आपको कहीं कहीं लगता है कि ये सीन काटा जा सकता था अगर 15-20 मिनट फिल्म की लंबाई थोड़ी कम कर दी जाती जो कि अक्सर आजकल हमें हर फिल्म देखने के बाद महसूस होता है वो इसके साथ भी मैसूस होता है कि थोड़ी सी लंबाई कम होती तो फिल्म अच्छी बन सकती थी और अच्छी बन सकती थी लेकिन कुल मिलाकर ये एक अच्छी फिल्म है एक सेंसिटिव इशू को डील करती हुई फिल्म है और इस इशू को फिल्म बहुत भखुबी डील किया गया है हर्श वर्धन कुलकर्णी ने फिल्म का डिरेक्शन किया है इससे पहले उन्होंने हंटर नाम की फिल्म डिरेक्ट की थी तो एक तरह से कह सकते हैं कि पहली बड़ी फिल्म उन्होंने डिरेक्ट की है और डिरेक्टर ने अपना काम अच्छे से किया है अक्टरस ने अपना काम अच्छे से किया है कुल मिलाकर एक अच्छी फिल्म जिसे जरूर देखना चाहिए और ऐसी फिल्म में बननी चाहिए जो ऐसे मुद्दों पर बात करती हैं जो मुद्दे हमारे समाज के लिए जरूरी हैं जिन पर बात करने से लोग बचते हैं और इसी बात पर राजकुमार राओ, भूमी पेडनेकर, इस फिल्म के मेकर्स, पूरी स्टार कास्ट के लिए हम यही कहेंगे कि इन सब को बधाई दो